Namaskar Doston. दोस्तों, महाराष्ट्र में महायुति के बीच झगड़ा इतना बढ़ गया है, या फिर यूं कह लीजिए कि narendra modi के सहयोगियों के बीच में झगड़ा इतना बढ़ गया है कि अब यह झगड़ा रुकने का नाम नहीं ले रहा। एकनाथ शिंदे हों, ajit pawar हों, दोनों के बीच का झगड़ा, और इस झगड़े में देवेंद्र फडणवीस, दोस्तों झगड़ा चल ही रहा था, यह झगड़ा चल ही रहा था, खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था कि इसमें एंट्री हो गई D कंपनी की, यानी दाऊद की। अब दाऊद की एंट्री कैसे हुई वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले झगड़ा किस तरह से चल रहा है। दोस्तों आप जानते हैं देवेंद्र फडणवीस और ajit pawar, इनकी लड़ाई कोई आज की नहीं है, ये लड़ाई इनकी बहुत पुरानी है। कई मौकों पर देवेंद्र फडणवीस की तरफ से, ajit pawar की तरफ से ऐसे बयान सामने आते रहे हैं। मैं आपसे कोई भी हवा हवाई बात नहीं करूंगा, मैं आपको सबूतों के साथ दोस्तों बताऊंगा कि इनके बीच में झगड़ा किस तरह से चलता रहा। दोस्तों एबीपी न्यूज की खबर के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूं कि क्या कुछ हुआ, क्या कुछ कहा गया, किस तरीके से ये झगड़े हुए और क्या चलता रहा। ajit pawar पर देवेंद्र फडणवीस का बड़ा खुलासा, जब हमने एनसीपी को साथ लिया तो हमारे वोटर, ये हेडलाइन लगाई एबीपी न्यूज ने। इसके अलावा दोस्तों नवभारत टाइम्स एनबीटी की हेडलाइन है, देवेंद्र फडणवीस ने ajit pawar के साथ गठबंधन को बताया गलती, महाराष्ट्र में bjp को रास नहीं आ रहा एनसीपी का साथ। इसके अलावा एक और, सीएम पद पर अजीत की दावेदारी पर बोले फडणवीस, जिसका एक विधायक होगा वो भी मुख्यमंत्री बनने का सपना देखेगा। इसके अलावा दोस्तों एक और खबर, bjp के साथ आखिरी वक्त में खेला, नवाब मलिक को टिकट देकर ajit pawar ने बढ़ाई महायुति की टेंशन, क्या फडणवीस देंगे साथ? और एक और खबर देखिए, नवाब मलिक को ajit pawar ने बनाया उम्मीदवार तो देवेंद्र फडणवीस हुए नाराज। देवेंद्र फडणवीस नाराज हो गए हैं और देवेंद्र फडणवीस का एक बयान भी वायरल हो रहा है, वो भी मैं आपको सुनाऊंगा। दरअसल हुआ क्या दोस्तों, मुंबई में मानखुर्द और शिवाजी नगर की सीट से एनसीपी ने नवाब मलिक को टिकट दे दिया। भारतीय जनता पार्टी लगातार ऐसे आरोप लगाती रही है कि नवाब मलिक के रिश्ते D कंपनी के साथ हैं। हसीना पारकर जो दाऊद की बहन है उसके साथ व्यापारिक रिश्ते हैं। आपको याद होगा ajit pawar जब साथ में नहीं थे, महायुति में नहीं थे, उसके पहले नवाब मलिक जेल भी रहे, सलाखों के पीछे रहे। और देवेंद्र फडणवीस और ajit pawar के बीच नवाब मलिक को लेकर हमेशा झगड़ा रहा। लेकिन अब नवाब मलिक को टिकट मिल गया, उन्होंने नामांकन भी कर दिया। और सिर्फ इतना ही नहीं, अणुशक्ति नगर की सीट से नवाब मलिक की बेटी सना मलिक ने भी अपना नामांकन कर दिया, उनको भी टिकट मिला। अब लेकिन जो मानखुर्द और शिवाजी नगर की सीट है, इस पर दावा था एकनाथ शिंदे का।
एकनाथ शिंदे ने कहा कि फडणवीस और अजीत पवार लड़ते रहे, इस सीट पर तो मेरा दावा है। उन्होंने इस सीट पर अपना प्रत्याशी उतार दिया और उनके जो प्रत्याशी हैं उनका नाम है सुरेश पाटिल। सुरेश पाटिल इस सीट पर शिवसेना के प्रत्याशी हैं, नवाब मलिक इस सीट पर एनसीपी के प्रत्याशी हैं। अब मुश्किल भारतीय जनता पार्टी के सामने है, उसके अपने ही सहयोगी आपस में लड़ रहे हैं और शरद पवार, कांग्रेस, उद्धव ठाकरे ये सब मजे ले रहे हैं। अब आप सुनिए देवेंद्र फडणवीस ने क्या कुछ कहा, वो बयान कौन सा था और दिवाली बात कौन सा बम फोड़ने की बात कह रहे थे।
हिंदी में कहते हैं खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, इस प्रकार की अवस्था नवाब मलिक की हुई है। लेकिन मैं इतना ही कहना चाहता हूं, अब उन्होंने एक फुलझड़ी जलाई है तो बम तो फूटेगा और दिवाली के बाद फूटेगा। और दिवाली के बाद नवाब मलिक इनके अंडरवर्ल्ड के साथ क्या संबंध है, इसके सबूत मैं आपको भी दूंगा।
अब दोस्तों फडणवीस को आपने सुना, ये वायरल बयान है देवेंद्र फडणवीस का, बहुत ज्यादा सुर्खियों में है। आदित्य ठाकरे ने भी हमला बोला। आदित्य ठाकरे ने पूछा कि अब कोई जाकर भाजपा से पूछे, महायुति से पूछे कि आप तो दाऊद के करीबी लोगों को टिकट दे रहे हैं और आप बातें राष्ट्रवाद की करते हैं। यानी दोस्तों महाराष्ट्र में D कंपनी की वजह से, दाऊद की वजह से, अजित पवार की वजह से महायुति टेंशन में आ गया है। देवेंद्र फडणवीस का तनाव बढ़ गया है, एकनाथ शिंदे का तनाव बढ़ गया है। एक सीट पर अपने ही अलायंस के दो-दो प्रत्याशी लड़ेंगे तो फिर भारतीय जनता पार्टी और ये पूरा महायुति का कुनबा महाराष्ट्र में mahavikas aghadi को कैसे रोकेगा? दोस्तों ऐसा सिर्फ एक सीट पर नहीं हो रहा है, कई सीटें ऐसी हैं जहां ऐसी विद्रोह की स्थिति बनी हुई है। तकरीबन डेढ़ सौ बागी ऐसे हैं, डेढ़ सौ जो महायुति की टेंशन बढ़ाने जा रहे हैं। और अमित शाह कह रहे थे कि ध्यान रखिएगा कि कोई बागी खड़ा ना होने पाए। यहां तो बागियों की कतार लग गई है। अजीत पवार और देवेंद्र फडणवीस में तलवारें सी खिंच गई हैं। बीस नवंबर को वोटिंग होनी है, उंगलियों पर दिन गिने जा सकते हैं जो बाकी हैं प्रचार में, और तब ये झगड़े खुलकर आ रहे हैं। नवाब मलिक, सना मलिक, इधर अजीत पवार, देवेंद्र फडणवीस अलग नाराज हैं, एकनाथ शिंदे अपना प्रत्याशी उतार रहे हैं, उनका कहना कि ये तो मेरी सीट है, ये तो मेरा दावा है। और कई सीटों पर शिंदे की पार्टी के कार्यकर्ता कह रहे हैं कि हम bjp के प्रत्याशी का प्रचार नहीं करेंगे, भले ही अघाड़ी जीत जाए, लेकिन हम इनके लिए वोट नहीं मांगेंगे। अब फडणवीस ये कह रहे हैं कि वो एनसीपी के किसी प्रत्याशी के लिए वोट नहीं मांगेंगे, किसी प्रत्याशी के लिए प्रचार नहीं करेंगे। मुंबई bjp के अध्यक्ष आशीष शेलार, जो खुद चुनाव लड़ रहे हैं, उनके भाई चुनाव लड़ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि नवाब मलिक से हमारा कोई लेना देना नहीं।
वो सीट शिंदे के खाते में, हम शिंदे का प्रचार करेंगे, हम एनसीपी का प्रचार नहीं करेंगे। दोस्तों, इतने झगड़ों के बीच में महायुति अलायंस चुनाव लड़ रहा है, इतने विवाद के बीच में चुनाव लड़ रहा है, नतीजा क्या होगा 23 नवंबर को पता चलेगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में मेरे साथ इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर जरूर करिएगा और ulta chasma uc को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।